स्वागत है संध्या के किचन में आज हम बनाने जा रहे हैं पूरन पूरी हमने आधा किलो दाल लिया है राद भर अच्छे से भिगो के रख दिया था और चार पाज पानी हम चने दाल को अच्छे से हम धो लिया है चना दाल हमारा अच्छे से फुल गया है आप लोग को चाहिए तो आप लोग तिन चार घंटे में भी फुल के हो जाता है भिगो के रख सकती है देखे परफेक्ट हमारा फुल के हो गया है अभी हम कूकर में डाल दिया है उबलने के लिए तीन से चार गिलास हम पानी डाल देंगे जैसे हमारा चना चना दाल अच्छे से पक जाए इसमें हम ना तो मसाला डाल रहे ना तो नमक डाल रहे हैं हम दो तरह का पूरण पूरी बनाएंगे आज अभी हम कूकर रख दिये गैस पर तीन सीटी स्लो आज और दो सीटी फूल आज अभी हम लेसून और हरी मिर्चे इसको हम कूट लेंगे अच्छे से अभी हम आधा किलो आटा ले लिये हैं इसमें हम आधा चम्मच नमक डाल दे रही हूँ दो से तीन चम्मच हम तेल डाल देंगे इस सब डालके हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे न तो पूरान पूरी बहुत सौप्ट बनके तयार होता है आप लोग को चाहिए तो आधा आटा आधा मैदा ले सकती हैं अभी हम थोड़ा थोड़ा पानी डालके अच्छे से हम आटे को गुल लेंगे हमें ज्यादा ना नरब ना तो ज्यादा कडक हमें नॉर्मल आटा चाहिए जैसे हम रोटी के आटा बनाते ना सेम होईसे ही चाहिए अभी हमारा कुकर ठंडा हो गया अभी हम कुकर खोल के चेक करते हैं कि हमारा चना पक गया है कि नहीं चना दाल देखें परफिक्ट हमारा पक गया है अभी हम गैस पे कड़ाई रख दे रहे हैं कडाय हमारा गरम हो गया है उसमें हम तेल डाल देंगे 2-3 चमच अब लीड़ चमच जीरह डाल देंगे अब हम तड़के का तयारी कर रहे हैं चने डाल का हम 2 पिंच हिंग डाल दे रहे हैं हिंग का टेस तो बहुत अच्छा आता है पूरन पूरी में हमारा जीरा अभी हलका सा ब्राउन हो गया है अभी हम लेसुन और हरी मीर्च इसको भी हम अच्छे से पका लेंगे जब तक खुसबू ना जाए अभी हम हल्दी मर्चा धनिया पाउडर डाल दे रहें मसाला यह भी हम अच्छे से पका लेंगे अभी हम डेड़ चमच नमक डाल दे रहे हूं सौध अनस्वार अभी हम चना दाल को कड़ाई में डाल लेंगे हमने आधा चना दाल डाल लिया है आधा हम मीठा के लिए रख दिया मीठा वाला बनाने के लिए देखिए हम अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं जैसे कि हमारा चना दाल अच्छे से मिक्स हो जाए हम इसको पीसेंगे ना यह अच्छे से मतनी से मत लेंगे मैस कर लेंगे हमारा गैस एकदम स्लो है अभी हम मैसर से मैस कर लेंगे जब तक कि हमारा अच्छे से मैस न हो जाए क्योंकि हमें पीसना नहीं है ना बहुत इजी से हो जाता है मिक्सर में अच्छे से पिसाता भी नहीं है और यह फटा फट हो जाता है इसी तरह से हम इसको मैस कर लेंगे देखिए पर्फिक्ट हमारा मैस करके हो गया है इसी तरह से आप लोग भी बनाईए बहुत आसानी से बन के तयार हो जाता है अभी हम एक पलेट में निकाल लेंगे जैसे कि हमारा ठंडा हो जाए आप लोग इस तरह से भी पलेट में निकाल के मैस कर सकते हैं अभी हम पलेट में निकाल लेंगे जैसे कि हमारा अच्छे से ठंडा हो जाए अभी हम उसी कड़ाई में दूसरा भी बना लेंगे मीठा वाला अभी हम चना डाल डाल दिये है कड़ाई में हमने 100 गराम गुल ले लिया है पाव किलो चना डाल लिया है 100 गराम गुल ले लिया है आप लोग चाहे तो इसी जगह आप लोग सक्कर भी डाल सकते हैं अभी हम इसे इसको मिलाना है जैसे कि हमारा अच्छे से गूर अच्छे से पिघल जाए तब तक हमें चलाना है गूर थोड़ा सा पानी छोड़ता है इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है अभी हम इसे सुखाना है जैसे कि अच्छे से सूख जाए तब तक हमें इसे ही जलाना है अभी हम इलाची डाल दे रहे हैं इलाची पाउडर इलाची का बहुत अच्छा खुश्बू आता है और टेश्ट भी बहुत अच्छा आता है अभी इसको हम मैस कर लेंगे हमारा गय स्लो है जैसे कि जलेना अब धीरे धीरे हम मैस कर लेंगे थोड़ा बहुत गीला भी रहेगा ना तो पंक्खे के नीचे रख देंगे ना तेकदम से सूख जाता है बहुत ही टेश्टी बन के तयार होता है मीठा वाला पूरन पूरी देखिए हमारा पर्फेक्ट बन के तयार हो गया हमारा आटा भी एकदम सौप्ट है देखिए इसी तरह से बन के हमारा पूरन तयार हो गया है देखिए यह हमारा मीठा वाला पूरन बन के तयार हो गया है अभी हम आप लोग को पूरन पूरी भर के दिखा देते बेल के ना ज्यादा मोटा ना ज्यादा पतला इसी तरह से हमें गोल गोल बना के इसमें पूरन को भर देना है पूरन अच्छे से भरेंगे ना तो पूरी बहुत अच्छा स्वादिश बन के तयार होता है बहुत ही टेस्टी बन के तयार होता है इसी तरह से हमें भरना है ऐसे थप थपा के करेंगे न तो अच्छे से पूरन हर जगा पहुँच जाता है परफेक्ट बनके तयार होता है हमारा पूरन पूरी अभी हम सुखा आटा लगा के अच्छे से हम बेल लेंगे हमें ज्यादा बड़ा नहीं बेलना है ना ज्यादा बड़ा ना ज्यादा छोटा हमें मीडियम में बेलना है देखे हमारा तावा गरम हो गया है अभी हम पूरन पूरी को डाल दिया है तावा पे अभी हम पूरी को अच्छे से पलट लेंगे, अभी हम तेल लगा देंगे, आप लोग को चाहिए तो घी लगा सकते हैं, चारों तरब से हम अच्छे से तेल लगा लेंगे, देखें कितना अच्छा कलार आया पूरी क्या, अभी हम दूसरी तरब भी लगा लेंगे तेल, बहुत ही टेश्टी बन के तयार होता है, अभी हम चारों तरब से पल्टी करके सेक लेंगे, चारों तरब से दबा दबा के, जैसे कि हमारा फूरी कच्छा ना रहे, देखें कितना अच्छा फूल रहा हमारा पूरी, देखें पर्फेक्ट हमारा पूरी बन के तयार हो गया है, अभी हम दूसरा मीठा वला बना के दिखा देती हूं, इसी तरह से हमें मीठा वला भी बना के तयार करना है, इसको भी हम दोनों तरब से पल्टी कर लेंगे, दोनों तरब से तेल लगा लेंगे, दबा दबा के सेक लेंगे, जैसे कि कच्छा ना रहे, बहुत ही अच्छा हमारा पूरन पूरी बन के तयार हो गया है अभी आप लोग को हम दिखा देते हैं तोड़के देखिए बहुत ही सौप्ट पूरन पूरी बन के तयार हुआ है यह है हमारा मीठा वाला पूरन पूरी जितना अच्छा पूरान भरेंगे ना उतना अच्छा पूरी बन के तयार हो जाता है यह हमारा तीखा वाला है नमक वाला देखिए परफेक्ट हमारा बन के तयार हुआ है बहुत ही टेश्ट है हमारा पूरान पूरी पसंद आए तो लाइक से सस्क्राइब जरूर करना अब बेल आइकन बटन जरूर दबाना जैसे कि हमारे नए नए वीडियो आप लोग के पास सबसे पहले पहुंचे ताटा बाए बाए